gajar ka halva कैसे बनाया जाता है, halvai गाजर के हलवे को कैसे बनाते हैं जो इतना टेस्टी बनता है और देखने में भी इतना अच्छा लगता है और एकदम खुशबू भी लाजवाब आती है दोस्तों। तो यहाँ पर हमें कुछ भी नहीं लेना है, बिल्कुल सिंपल बनाना है और एकदम। तो यहाँ पर देखिए एक चम्मच आपके पास रिफाइंड ऑयल होगा या फिर रिफाइंड ऑयल नहीं होगा तो घी तो होगा ही। रिफाइंड ऑयल के मैं लिए इसलिए कह रही थी क्योंकि घी नहीं होता है हर किसी के घर में। तो रिफाइंड ऑयल आप कढ़ाई में साफ़ करने के बाद एक चम्मच ले लें ताकि कढ़ाई में एक बार भी जो गाजर होती है ना लगती नहीं है। और देखिए यहाँ पर बिना खोया यानी बिना मावे के भी आप किस तरह से बना सकते हैं, मैं इसलिए ही इस तरह से बता रही हूँ आपको। तो बिना मावे के आप और बिना दूध के भी इस तरह से gajar ka halva बना सकते हैं। जी हाँ, उसमें आपको काजू थोड़े से पीस के डालने पड़ेंगे, कुछ गोले का बुरादा जो बिल्कुल बारीक होता है मिक्सी में दरदरा करके बारीक बारीक बहुत ज़्यादा आटे की तरह, या फिर काजू को एकदम बारीक करके, क्योंकि काजू में और गोले के बुरादे में एकदम थोड़ा थोड़ा गोले के बुरादे में बारीक में भी एकदम मावे के जैसा फ्लेवर आता है दोस्तों। और यहाँ पर काजू का जो फ्लेवर होता है जो बारीक कर लेते हैं एकदम ऐसा आता है कि जैसे मावा या फिर दूध हमने डाल लिया है। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच घी डाला था देखिए कढ़ाई में साफ़ करने के बाद, और देखिए यहाँ पे बिल्कुल भी लग नहीं रहा है और आंच मैंने बहुत ज़्यादा हाई फाई जला के रखी है चूल्हे में। यहाँ पर पहले मैंने गैस पर तेल सॉरी एक चम्मच घी डाला था और गाजर चढ़ा दी थी कढ़ाई में। गाजर कढ़ाई में चढ़ाने के बाद मैं ले आई हूँ चूल्हे पे, क्योंकि यहाँ पर गाजर मैंने थोड़ी मोटी ही कसी है, आप चाहें तो थोड़ी बारीक कस सकते हैं, इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो यहाँ पर मैंने करीब करीब 10 से 15 मिनट इसे चलाया है। एक चम्मच घी के डालने के बाद गाजर को डालकर कढ़ाई में, और सारी गाजर मैंने कस के और धो ली थी पहले, धोकर मैंने निचोड़ ली हैं। आप ध्यान रखें कि जब आप कद्दूकस में कस रहे हैं ना दोस्तों, आप ग्रेट कर रहे हैं ना ग्रेटर में, आ, गाजर को कसने के बाद आपको धोकर अच्छे से चल्ले की मदद से निचोड़ के रख लेना है। और मैंने इन्हें देखिए रख लिया था तो एकदम ये फरेरी फरेरी एकदम ड्राई ड्राई सी हो गई थी। कम से कम मैंने आधे घंटे तक ऐसे ही रख के छोड़ दिया था, तब तक मैंने कपड़े वॉश कर लिए थे और कुछ काम कर लेते हैं। तो यहाँ पर एकदम पानी निकल चुका था गाजर का, गाजर में पानी बिल्कुल भी नहीं था। तो यहाँ पर देखिए पहले तो मैंने एक चम्मच घी डालने के बाद गाजर चढ़ाकर गाजर को 10 से 15 मिनट तक ऐसे ही भूना है, यानी पकाया है इस तरह से। भूनने भूनने में ही आधी गाजर पक जाती है, फटाफट से बन जाता है हलवा। तो लीजिए यहाँ पर हलवा हमारा एकदम तैयार सही है। अभी थोड़ा सा प्रोसेस और है जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ। मैंने इसमें दूध डाल दिया था, है ना। उसके बाद गाजर को पकाने के बाद दूध डाल दिया था और दूध को जब दूध अच्छे से इसमें सब एब्जॉर्ब कर लिया है, गाजर ने, गाजर के अंदर एब्जॉर्ब हो गया है, ख़त्म हो गया है दूध। आ, तो ये भी थोड़ा सा मेरे पास दूध था तो मैंने इसलिए डाला है। आपके पास दूध नहीं है तो मैंने आपको बताया है काजू और गोले का कैसे आप बुरादा डालें बारीक बारीक करके पीस के। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास खोया भी था ये, आधा किलो मेरे पास मावा भी था तो मैं तो मावा भी डाल दूँगी इसमें। यहाँ पर मैंने मावा भी डाल दिया है। एक किलो चीनी डाली है, मावे से पहले चीनी को डालकर कम से कम पाँच या फिर दस मिनट तक आपको चूल्हे पे हाई आंच में एकदम पकाना है इसे और चलाते रहना है ताकि कढ़ाई में नीचे लगे ना। मैंने इसीलिए घी डाला था और दूसरा मेरा मकसद ये था घी डालने का एक चम्मच कि गाजर हमारी पहले जितना पानी होता है, थोड़ा बहुत जो भी पानी होगा वो तकड़ी आंच में एकदम घी के साथ गाजर नीचे तली में कढ़ाई की तली जो होती है उसमें लगने की भी नहीं है और अच्छे से पक भी जाएगी जल्दी। तो दूध मैं पहले ही डाल दूँगी इधर से गाजर में धुली हुई गाजर में पानी होता है तो बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। दोस्तों, मैंने ऐसे बना के रखा है और मैं बनाती रहती हूँ कभी भी। आप सबको दिखाने के लिए तो मैं ख़ास करके बनाती हूँ हर मौसम में, गाजर के हलवे के मौसम में। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैं इसे कस रही हूँ। एक घंटा फालतू लगता है अगर हम इस तरह से बनाते हैं जैसे कि मैं बता रही हूँ। धो के इधर से गाजर हमने कढ़ाई में चढ़ा दी, ऊपर से साथ के साथ ही हमने दूध डाल दिया। एक चम्मच घी डाला नहीं था पहले और सूखी गाजर हमने कढ़ाई में चढ़ाई नहीं थी, है ना। तो अगर हम ऐसे बनाते हैं तो हमारा एक घंटा फालतू लगता है। तो हमने पहले एक चम्मच घी लिया था साफ़ करने के बाद कढ़ाई में, उसके बाद हमने इसमें अपनी गाजर को धोकर अच्छे से हमने सुखा लिया था। मतलब ऐसे ही रख दिया था, सुखाया हमने धूप में नहीं है, बस ऐसे ही रख दिया था चल्ले में। और चल्ले की मदद से गाजर को जो धोया था सारा पानी नीचे निकल गया, फिर वो सूखी सूखी हो गई गाजर। तो मैंने गरम कढ़ाई में एकदम गाजर को चढ़ा दी और उसे 10 से 15-20 मिनट तक मैंने इसे भूना गाजर को अच्छे से ऊपर के नीचे पलटते हुए चलाते हुए। उसके बाद मैंने इसमें दूध डाला है। उसके बाद देखिए मैंने इसमें चीनी डाली थी और उसके बाद मैंने मावा डाल दिया है और सब कर दिया है इसमें मिक्स। अब देखिए मैंने मेरे पास थोड़े से काजू रखे थे, 10 से 15 काजू भी मैंने इसमें डाल दिए हैं और ये मिक्स कर दिए हैं। आप चाहें तो इसमें कोई भी सूखे फल डाल सकते हैं, किशमिश, काजू जैसे अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग जैसे जो आपको पसंद है। बस हलवा हमारा एकदम हलवाई स्टाइल में ही तैयार हुआ है। हलवाई भी बिल्कुल सेम ऐसे ही बनाते हैं। हलवाई धोने के बाद एक साथ दूध नहीं चढ़ाते, वो अपनी इच्छा के चॉइस बना लेते हैं जिस तरह से बनाना चाहते हैं। तो दोस्तों आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं, वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएं और वीडियो को शेयर करें।
Amazing!